नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Poco C3 है या C31 है, किस तरह से आप नोटिफिकेशन ग्रुप की सेटिंग कर सकते हैं, मैसेज नोटिफिकेशन ग्रुप। अब आपके पास मैसेज आता होगा या नोटिफिकेशन आता होगा तो यहाँ पे एक ही पर्सन ने अगर 4-5 बार मैसेज भेज दिया है तो चार अलग अलग मैसेज यहाँ पे दिखते हैं। ओके, तो इन मैसेज को आप किस तरह से ग्रुप में कर सकते हो, यानी कि एक पर्सन के तरफ से या एक सेंडर के तरफ से अगर मैसेज आ रहा है तो वो एक ही में दिखे। ओके, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन ग्रुप की सेटिंग करने के लिए या टर्न ऑन करने के लिए आपको मैसेज पे चले जाना होगा। मैसेज जैसे ही खोलोगे यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा ऊपर में, तो इस पे जाओगे और यहाँ पे जाने के बाद आपको नोटिफिकेशन ग्रुप का ऑप्शन मिलेगा, इसको टर्न ऑन कर देना है सिंपली। जैसे ही टर्न ऑन करोगे अब आपके पास मैसेज आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, तो यहाँ पे देखोगे तो एक सेंडर का सिर्फ एक ही यहाँ पे नोटिफिकेशन दिखेगा और उसके अंदर ही 4-5 मैसेज उसके दिखेंगे जितने भी उसने सेंड कर रखे हैं।